कहता है galvanometer है हम लोग के पास जिसका coil resistance six sixty ohm है और फुल स्केल डिफ्लेक्शन दे रहा है when current point one ampere pass through it. अब देखो एक galvanometer है, चलो galvanometer हम लोग बना लेते हैं। ये हम लोग के पास galvanometer है और इसका फुल स्केल डिफ्लेक्शन, मतलब जब मैं करंट फ्लो कराया इसमें कितना भाई वन एम्पियर, तो ये पूरी रीडिंग दे रहा है फुल स्केल डिफ्लेक्शन में, आप पढ़े होगे। And it converted into ammeter five ampere. अब galvanometer को आमीटर कैसे बनाते हैं भाई? galvanometer को आमीटर बनाने का तरीका है, इसके पैरेलल एक शंट रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं जिसकी रेजिस्टेंस galvanometer से कम होती है और ये बाईपास की तरह काम करता है। तो यहाँ से ज़्यादा करंट जा रही है, इसमें से फाइव एम्पियर, नहीं नहीं आ, मीटर यहाँ से गलत, यहाँ से इस इस जब मैं शंट कनेक्ट करूंगा तो ये आमीटर बन गया, पूरी डिवाइस, ये पूरी की पूरी डिवाइस, ये पूरी की पूरी डिवाइस आमीटर हो गई। अब ये करंट की मेजरमेंट कर सकती है, करंट की कैलकुलेशन कर सकती है। और यहाँ से मैं इस पूरे की अगर रीडिंग देखूंगा, पूरे की अगर रीडिंग देखूंगा तो फाइव एम्पियर है, समझ रहे ना, इस आमीटर की रीडिंग फाइव एम्पियर है। और अकेले galvanometer में कितना जा रहा था, वन, वन एम्पियर। ऑब्वियसली यार galvanometer में कम जाता है, रेजिस्टेंस लो होता है, बाईपास की तरह काम करता है, सारी की सारी लगभग करंट इधर से ही गुजर जाती है, बहुत सारा करंट। तो अगर यहाँ से वन एम्पियर जा रहा है इस वाले ब्रांच में, तो इधर कितना जाएगा यार, फोर एम्पियर जाएगा। तो इस शंट की रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना, ऑब्वियसली पैरेलल में हम लगाते हैं, लगाते हैं तो ए ऑप्शन कभी सही नहीं हो सकता और बी कभी सही नहीं हो सकता, क्योंकि ये सीरीज में रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करने लगाने को कह रहा है। तो चलो वैल्यू भी निकालना है, तो एस की वैल्यू हम लोग निकाल लेते हैं यहाँ से, कितना आ रहा है एस की वैल्यू। तो पॉइंट इसके इस पॉइंट और इस पॉइंट के अक्रॉस वोल्टेज की वैल्यू सेम होगी, तो यहाँ से आ जाएगा वन मल्टीप्लाइड बाई galvanometer का रेजिस्टेंस, शंट का रेजिस्टेंस मल्टीप्लाइड बाई फोर एम्पियर, क्योंकि फाइव पूरा था। तो galvanometer की रेजिस्टेंस दिया था क्या, हाँ दिया है यहाँ सिक्सटी, और शंट की रेजिस्टेंस फाइव मल्टीप्लाइड बाई फोर, तो ये आ जाएगा फिफ्टीन, तो शंट की रेजिस्टेंस आ जाएगी फिफ्टीन ओम। मतलब हम लोगों का सी ऑप्शन सही है। तो I hope कि ये क्लियर हो गया होगा।